तो दोस्तों, हर एक देश के हिसाब से कुछ दिन बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। उन्हीं में से एक दिन होता है द Ground Hog Day. खासकर यूनाइटेड स्टेट्स और Canada के अंदर इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है और इस दिन का बहुत बेसब्री से इंतजार किया जाता है। Hello everyone, welcome to Unacademy and I hope you are doing absolutely awesome. उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर Aman Sharma. आज के बर्निंग टॉपिक में आप लोगों को बताऊंगा कि Ground Hog Day होता क्या है। खासकर ये जो Ground Hog Day है ये यूनाइटेड स्टेट्स और Canada के अंदर सेलिब्रेट किया जाता है। आपको मेरी लेक्चर सीरीज उम्मीद करता हूं पसंद आ रही होगी। So do not forget to hit the like button, video को शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलना। शुरुआत करते हैं। Guys, I am the educator on Unacademy plus platform, जो कि आप लोगों के लिए DCA daily current affairs show लेकर आता है। मेरे डेली Current affairs शो के अंदर आप लोगों को Current affairs से रिलेटेड सारी चीजें मिल जाती हैं जो आप लोगों को Current affairs एक्सपर्ट बना देती हैं। सो आप मेरे साथ Unacademy के प्लस Subscription लेने के बाद जोड़ सकते हो और Unacademy plus के अंदर अगर आपको चाहिए extra discount, if you want an extra discount, आप ये रेफरल कोड, इस कूपन कोड का इस्तेमाल करके एक्स्ट्रा डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर Ground Hog Day से रिलेट करते हुए चीजों के बारे में। बट सबसे पहले we will do some basics, कुछ बेसिक चीजें हम लोग कवर करेंगे। गाइस, बहुत सारे देशों में छह सीजन्स भी होते हैं, पर जनरली हम लोग चार सीजन्स को कंसीडर करते हैं। ठीक है, जनरली देयर आर फोर सीजन्स। कौन कौन से आप लोग यहाँ पर देखो। यहाँ पर आप लोग अगर समर से स्टार्ट करते हो तो समर जहां पर एक्सट्रीम हॉटनेस होती है, उसके बाद स्प्रिंग आती है जिसको आप लोग वसंत ऋतु के नाम से जानते हैं, फिर स्प्रिंग के बाद ऑटम जिसको आप लोग पतझड़ कहते हो, और उसके बाद विंटर, ओके, जो कि अभी चल रही है, है ना, अभी भी विंटर जो सीजन है वो चल रहा है। थोड़ा सा इसकी एक्सप्लेनेशन लेते हैं। गाइस, दुनिया के बहुत सारे पार्ट्स में हमें चार सीजन्स देखने को मिलते हैं पूरे के पूरे साल में। इनको आप लोग स्प्रिंग, समर, ऑटम और विंटर के नाम से जानते हो। जो वेदर है वो हर सीजन में थोड़ा सा चेंज हो जाता है, थोड़ा डिफरेंट हो जाता है, और जैसे जैसे वेदर चेंज होता है प्लांट्स भी अपना बिहेवियर चेंज करने लगते हैं। जैसे जो नई लीव्स हैं, जो नए पत्ते हैं, वो स्प्रिंग के समय पे आते हैं, और यहां पर जो बिल्कुल अपनी पुरानी लीव्स को शेड आउट करना स्टार्ट कर देते हैं प्लांट्स या ट्रीज, वो हमें ऑटम के अंदर देखने को मिलता है। ओके, तो यहां पर जो प्लांट्स होते हैं वो अपनी लीव्स चेंज करते हैं, कुछ प्लांट्स का कलर भी चेंज हो जाता है, और एनिमल्स का भी बिहेवियर हम लोगों को सीजन टू सीजन चेंज होता हुआ नजर आता है। आप लोग अपने क्लोथिंग पैटर्न भी चेंज कर देते हो। स्प्रिंग के अंदर जो वेदर होता है it becomes to get warmer, थोड़ा वार्मर हो जाता है। ट्रीज और बाकी सारे प्लांट्स नई लीव्स ग्रो करना चालू कर देते हैं। समर हॉटेस्ट सीजन होता है, ओके, और वो जब तक चलता है जब तक सनी लॉन्ग डेज हमारे सामने आते हैं। ऑटम के अंदर द वेदर बिकम्स माइल्ड और लीव्स स्टार्ट फॉलिंग अपार्ट, पत्तियां गिरना चालू कर देती हैं, तभी इसको पतझड़ कहते हैं। ओके, विंटर कोल्डेस्ट सीजन होता है और यहाँ पर जो डेज होते हैं वो बहुत ही शॉर्ट होते हैं। बहुत सारे trees are bare, some animal enter into deep sleep, जिसको आप लोग हाइबरनेशन के नाम से जानते हो। जब विंटर सीजन होता है बहुत सारे एनिमल्स लंबी नींद में चले जाते हैं, उनको कहते हैं हम लोग hibernation. Okay, they do this to save energy, अपनी एनर्जी को बचाने के लिए काम करते हैं कि स्प्रिंग आएगा तो उनके लिए यहां पर खाना ढूंढना आसान होगा। मैंने आपको इस सीजन्स के बारे में क्यों एक्सप्लेन किया? टॉपिक तो हमारा ये था the ground hog, okay, ground hog day वाला टॉपिक था। मैंने आपको सीजन्स क्यों एक्सप्लेन किए? सीजन्स एक्सप्लेन करने का कारण ये था क्योंकि इस बार संडे को, मतलब फरवरी सेकेंड को, यूनाइटेड स्टेट्स और कनाडा के अंदर ground hog day mark out किया गया। Ground hog day एक एनुअल इवेंट है, एक एनुअल ट्रेडिशन है, हर साल होता है, जहां पर एक ग्राउंड हॉग, जहां पर एक ग्राउंड हॉग प्रिडिक्ट करता है कि जो विंटर्स हैं वो चलते रहेंगे लंबे समय तक या अब हमें बहुत ही जल्द स्प्रिंग देखने को मिलेगा। तो ये प्रिडिक्ट करने की जिम्मेदारी किसकी है? प्रिडिक्ट करने की जिम्मेदारी है ग्राउंड हॉग की। ग्राउंड हॉग कौन है? Who is ground hog? See, this cute animal is known as ground hog. बिल्कुल माउस लाइक एनिमल है, चूहे जैसा एनिमल है, और ये भी रॉडेंट ही है। और ये जो रॉडेंट है ये प्रिडिक्ट करता है कि यहां पर जो विंटर्स हैं वो कंटिन्यू करेंगे या नहीं करेंगे, या हमें स्प्रिंग दिखाई देगा या नहीं देगा। यूनाइटेड स्टेट्स में एक बहुत ही famous such prognostication is held at, इतना बड़ा इवेंट, ओके, कहां होता है? जिस जगह को हम लोग पुंक्स उ टॉ नी टाउन के नाम से जानते हैं। ये इसकी प्रोनाउंसिएशन है इस टाउन की, पुंग उ टॉ नी टाउन, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स की पेंसिल्वेनिया स्टेट के अंदर पड़ता है। इस साल जो ग्राउंड हॉग है उसको क्या बोला गया है? उसको बोला गया है पुंग्स ऑटोनीफिल। तो ये बोला गया है और उसने प्रिडिक्ट किया है कि अब विंटर ज्यादा दिन नहीं चलेंगे, स्प्रिंग आने वाली है। Okay, spring is coming apart, ये यहाँ पर ग्राउंड हॉग ने डिक्लेयर कर दिया है, प्रिडिक्ट किया है। तो Ground Hog Day यहाँ पर पॉपुलर 1993 की एक फिल्म थी जिसका नाम था Ground Hog Day. ओके, उसके अंदर एक बिल मुरे थे और एंडी मैकडॉवल थी, और उसी समय के बाद जो वर्ल्ड Ground Hog Day है वो इतना ज्यादा फेमस होता हुआ हम लोगों को नजर आया। ओके, ग्राउंड हॉग की तस्वीर तो आप लोगों ने देख ही ली है। इसके साथ साथ गाइस फरवरी सेकेंड जो एक बहुत ही सनी डे था, ग्राउंड है जो कि एक रॉडेंट है, बेसिकली हमें नॉर्थ अमेरिका के अंदर ही देखने को मिलता है। It emerges from its burrow and sees its own shadow, अपनी खुद की शैडो देखते हैं, अपने बिल से बाहर आते हैं, अपनी खुद की शैडो देखते हैं। और यहां पर बोला गया है कि it is set to predict six more weeks of winter, छह और हफ्ते विंटर्स के यहाँ पर यूएस में प्रिडिक्ट किए गए हैं। On the other hand if the day is cloudy, जिस दिन Ground Hog Day है, अगर मान लो वो दिन क्लाउडी है, so the animal shadow can't be seen. अब जब क्लाउडी डे है तो धूप नहीं आएगी तो अपनी खुद की शैडो कैसे देखें? तो उस समय पर यहाँ पर हम लोग कहते हैं कि अभी भी वेद, जो वेदर है वो थोड़ा माइल्ड है और वो इंडिकेट करता है एक अर्ली स्प्रिंग। ओके, तो ट्रेडिशन यहाँ पर मिडल एजेस के अंदर चालू हुआ था यूरोप के अंदर, जब ये माना जाता था कि जो बैजर्स हैं या बियर्स हैं वो इंटरप्रेट करते हैं अपने हाइबरनेशन को, जब अपनी हाइबरनेटिंग स्टेज में चले जाते हैं तो उनको पहले ही एहसास हो जाता है। तो उसके बेसिस पे यहाँ पर इस पर्टिकुलर चीज को प्रेडिक्ट किया गया और ग्राउंड हॉग भी एक हाइबरनेटिंग एनिमल है, तो ये एक आपको चीज याद रखनी है। तो Ground Hog Day एक और चीज के लिए बहुत ही सिग्निफिकेंस आ जाता है। बेसिकली कैंडल मैंस, बेसिकली एक क्रिश्चियन फेस्टिवल होता है कैंडल मैंस, इसी दिन पड़ता है हर साल। Okay, according to clear weather on Candlemas day, कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ पर अब हमें विंटर, जो है इस foreboods a prolonged winter, okay, कि विंटर शायद अब खत्म हो रहे हैं। और जो इवेंट है पुंग सुंटवा के अंदर वो 1887 के अंदर होना चालू हुआ था और मीडिया अटेंशन जैसे जैसे मिलने लगी वैसे वैसे फेमस होने लगा। बहुत ज्यादा न्यूज में चल रहा था ये, so I thought to make a special video for you all. बहुत सारे group of peoples in top hats tuxedo, उन्होंने अनाउंस किया यहाँ पर uh, कि यहाँ पे अब स्प्रिंग आने वाला है, और उस समय लोगों ने फिल फिल भी यहाँ पर चीयर किया था। ओके, तो ground hog, okay, one of the cutest animal. Okay, scientifically ground hog for, uh, From its burrow is believed to relate the amount of fat that the animal could store before going to hibernation. Okay, बहुत सारा फैट स्टोर करने की कोशिश करते हैं हाइबरनेशन में जाने से पहले। और Canada के अंदर यहाँ पर आ, कुछ ग्राउंड हॉग प्रोगोस्टिकेटर्स बहुत ज़्यादा फेमस हैं। ओके, वो लोग हैं जो कि ये प्रिडिक्ट करते हैं। ओके, तो चलिए एक और चीज़ जो कि आपके UPSC के अंदर रिलेवेंट हो सकती है कि यहाँ पर जो ग्राउंड हॉग है उनका कंजर्वेशन स्टेटस है least concern. So the conservation status is least concern. Okay, तो ये एक स्पेशल टॉपिक था Ground Hog Day के बारे में, जिसके बारे में अब आपको पता लग गया है, है ना। सो, हम भी ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अब विंटर के जाने का समय आ गया है, समय आ गया है कि अब समर आएंगे। ओके, चलिए अगले ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ मिलूंगा आपके साथ, ब्रेकिंग टॉपिक के साथ मिलूंगा। आज के सेशन को ये एंड करते हैं। So love and peace from my side. Thank you for having me here guys and have a great day ahead. Bye bye, take care.